Hello friends, welcome to Saleem ki gali. और आज दोस्तों मेरी गाड़ी की Headlight के अंदर एक प्रॉब्लम आ गई है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि एक साइड की लाइट तो ठीक जल रही है और दूसरे साइड की जो Headlight है वो थोड़ी सी डिम जल रही है। और दोस्तों आपने भी ऐसी प्रॉब्लम देखी होगी, रोड पे गाड़ियां चलती होती है तो उनकी एक लाइट डिम जलती है और एक लाइट ठीक जलती है, या फिर कभी आपने भी ऐसी प्रॉब्लम फेस की होगी या कर रहे होंगे। तो आज इसी प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें मैं यही इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और जब भी हमारी गाड़ी की Headlight के अंदर ये प्रॉब्लम आती है तो दोस्तों हमारी गाड़ी के अंदर कोई ऐसा फ्यूज नहीं होता है जो वो उड़ जाता है और ना ही हमारी Headlight का बल्ब खराब होता है। सिर्फ Headlight के वायर कनेक्शन में ही प्रॉब्लम आती है जिसे हमें डायग्नोस करके उसे ठीक करना होता है। तो मेरे कहने का मतलब सिर्फ इतना ही है कि Headlight जब भी एक साइड की डिम जलने लगे या दोनों ही डिम जलने लगे तो ये ना समझे कि कोई फ्यूज उड़ गया होगा। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना, ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप उस वीडियो को देख पाए सबसे पहले। और दोस्तों साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक कर देना और ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रही या नहीं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना।
तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर हमारी दोनों Headlight में से एक लाइट हमारी ये वाली डिम जल रही है और जो दूसरी साइड की Headlight है वो बिल्कुल ठीक जल रही है। तो इसे ठीक करने के लिए हमें इधर आना पड़ेगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा अंधेरा है, मैं फ्लैश लाइट ऑन कर लेता हूँ पहले। तो दोस्तों देख सकते हो ये ऊपर की साइड 10 नंबर का बोल्ट लगा हुआ है, तो इसमें हमारा ग्राउंड वायर कनेक्ट रहता है। तो इसे ठीक करेंगे, लेकिन इसे बाद में, उससे पहले यहाँ पर चलते हैं, Headlight के पीछे आना है और जो Headlight के पीछे ये कवर लगा होता है इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाकर इसको खोल लेना है। तो यहाँ पर जैसे मैं खोलकर दिखा रहा हूँ आपको, कुछ इस तरीके से आपको भी इस कवर को खोल लेना है। तो दोस्तों ये कवर तो हमारा खुल चुका है और अब इसके बाद जो हमारे Headlight का कपलर होता है, जो बल्ब का जो कपलर है ये वाला, तो इस कपलर को भी हमें बल्ब के अंदर से निकाल कर एक बार चेक करना पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि कभी-कभी जो इसकी पिन होती है जो हमारे बल्ब के अंदर लगी होती है वो इस कपलर में मतलब लूज हो जाती है या मतलब उसके अंदर भी रस्ट आ जाता है या कोई भी कार्बन वगैरह आ जाता है, तो उसके कारण भी जो है हमारी Headlight डिम जलती है। तो दोस्तों इसको भी निकाल लेना है आपको, पर ये इतनी आसानी से नहीं निकलेगा, इसको ऊपर नीचे ऐसे साइड में कर करके आपको निकालना पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों इसकी जो पिन होती है वो बहुत टाइट होती है और टाइट इसलिए होती है दोस्तों, अगर थोड़ा सा भी ये इसका वायर या कपलर लूज होगा तो हमारी Headlight सही से काम नहीं करेगी, इसलिए ये बहुत टाइट होता है और इतनी आसानी से ये कपलर नहीं खुलेगा। तो इसको निकालने के लिए आपको थोड़ा सा जोर लगाना पड़ेगा तभी ये बाहर आएगा। और इसको निकालने के बाद यहाँ पर देख लेना है, इसके अंदर जो तीनों होल बने होते हैं उसके अंदर अच्छे से देखना है कोई कार्बन वगैरह तो नहीं जमा हुआ है। ठीक है दोस्तों, ये देखने के बाद ये जो हमारा बल्ब होता है इसके अंदर तीन पिन होती है जिसके अंदर हमारा ये कपलर लगा होता है, तो वो तीनों पिन आपको साफ़ कर लेनी है हाथ से। जैसे कि यहाँ पर मैं कर रहा हूँ, इन तीनों पिन को अच्छे से आपको साफ़ करना है। और उसके बाद ये जो हमारा कपलर था वो इसके अंदर वापस लगा देना है बल्ब के अंदर। और दोस्तों कपलर को वापस लगाने का तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये इतनी आसानी से अंदर नहीं जाता है। तो दोस्तों इसे लगाने के लिए सिंपली जो बल्ब के अंदर तीन पिन बनी होती है उसके ऊपर कपलर को रखना है और इसको धीरे धीरे ऐसे स्लाइड करना है अंदर की साइड, ऐसे हिला हिला के लेफ्ट राइट करके, मतलब इसको तभी ये अंदर जाएगा। ऐसे डायरेक्ट आप इस पे जोर लगाओगे तो ये अंदर नहीं जाएगा। और दोस्तों उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो ये जो हमारा ग्राउंड वायर लगा हुआ है, इसको आपको क्या करना है, एक प्लास की मदद से खोल लेना है, या फिर आपके पास कोई भी दस नंबर का टूल होगा तो इसकी मदद से आपको ये खोल लेना है। और खोलने के बाद दोस्तों देख सकते हो इसके ग्राउंड वायर पर यहाँ पर कितनी सारी डस्ट जमी हुई है। तो दोस्तों ये भी एक कारण हो सकता है हमारी गाड़ी की हेडलाइट डिम जलने का। तो इस डस्ट को सिंपली क्या करना है, साफ कर लेना है। और साफ करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं इसको पलट के लगाऊंगा। पहले दोस्तों ये कुछ इस तरीके से यहाँ पर लगी हुई थी, लेकिन अब मैं इसको ऐसे पलट के लगा दूंगा यहाँ पर कुछ इस तरीके से। और इसको पलटने के बाद यहाँ पर दोस्तों जो इसका दस नंबर का बोल्ट था उसको भी मैं लगाकर और यहाँ पर अच्छे से टाइट कर दूंगा। दोस्तों याद रखना इसको बहुत अच्छे से टाइट करना है, जरा भी लूज नहीं छोड़ना है। और कपलर लगाने के बाद दोस्तों हमारा जो हेडलाइट का कवर होता है पीछे का, इसको भी आपको यहाँ पर लगा देना है। तो इसको लगाने के लिए सिंपली आपको क्या करना है, हेडलाइट के ऊपर रख के इसमें जो लॉक बने होते हैं उसकी पोजीशन को सेट करना है। उसके बाद इसको क्लॉकवाइज घुमा देना है। तो यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों जैसे ही मैंने इसको क्लॉकवाइज घुमाया तो यहाँ पर ये कवर भी लॉक हो चुका है। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर हमारी दोनों हेडलाइट एकदम बराबर जलने लगी है। पहले एक लाइट हमारी डिम जल रही थी तो वो वाली भी अब दूसरे के बराबर जलने लगी है। यहाँ पर फोटो में देख सकते हो आप साफ साफ, पहले हमारी जो डिम वाली लाइट थी वो कैसे जल रही थी और अब देख लो कैसे जल रही है। और दोस्तों ये वाली लाइट मेरी थोड़ी सी पीली हो चुकी है, इसका जो गिलास होता है वो धुंधला पड़ चुका है, तो उसको भी मैं साफ करूंगा तो उसकी वीडियो मैं अलग से बना दूंगा। फिलहाल जो इसमें कमी थी वो मैंने ठीक कर दी है।
तो दोस्तों आप भी अपनी गाड़ी की हेडलाइट को कुछ इस तरीके से ठीक कर सकते हैं। और दोस्तों आप अगर मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहां पर मुझे मैसेज कर सकते हैं और मेरे इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगली वीडियो आने तक के लिए बाय दोस्तों।